नमस्कार, मेरा नाम Dinesh Anand है और आप देख रहे हैं बायोग्राफी बाय आनंद। Chhath Puja के पावन अवसर पर आज इस वीडियो में हम बात करेंगे chhathi maiya और इस महापर्व से जुड़ी मान्यताओं की। मार्कंडेय पुराण में इस बात का उल्लेख है कि जब ब्रह्मा जी ने पृथ्वी का निर्माण शुरू किया तो उन्होंने प्रकृति का भी निर्माण किया। इसके बाद देवी प्रकृति माता ने खुद को छह रूपों में विभाजित किया, जिनके छठे अंश को chhathi maiya के रूप में जाना जाता है। साथ ही chhathi maiya को ब्रह्मा जी की मानस पुत्री के रूप में भी जाना जाता है। बच्चे के जन्म के छठे दिन भी देवी के इसी स्वरूप की पूजा की जाती है, जिससे बालक को अच्छे स्वास्थ्य और दीर्घायु की प्राप्ति होती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार देवसेना यानी chhathi maiya का विवाह भगवान शंकर के पुत्र कार्तिकेय से हुआ था। इस नाते वो भगवान शिव की पुत्र वधू भी हैं। वहीं धार्मिक मान्यताओं के अनुसार chhathi maiya को सूर्यदेव की बहन भी बताया गया है। chhathi maiya की उत्पत्ति को लेकर एक पौराणिक कथा भी है, जिसके अनुसार राजा प्रियंवद और पत्नी मालिनी को कोई संतान नहीं थी और दोनों ही इस बात से बहुत दुखी थे। कुछ वक्त बाद दोनों संतान प्राप्ति की इच्छा लेकर ऋषि कश्यप के पास पहुंचे। तब ऋषि ने उन्हें संतान सुख पाने के लिए यज्ञ करने को कहा। राजा ने ऋषि के आदेश का पालन किया और जल्द ही उन्हें एक बेटा भी हुआ, लेकिन वह बच्चा जीवित नहीं था। राजा प्रियंवद ने पुत्र वियोग में प्राण त्यागने का फैसला किया, लेकिन उसी वक्त कन्या देवसेना प्रकट हुई और उन्होंने राजा से कहा कि सृष्टि की मूल प्रवृत्ति में छठे अंश से मैं उत्पन्न हुई हूं, इसलिए मेरा नाम षष्ठी भी है। इसलिए तुम मेरी पूजा करो और दूसरों को भी इसके लिए प्रेरित करो। राजा ने ऐसा ही किया और जल्द ही उन्हें पुत्र की प्राप्ति हुई। सूर्यदेव की आराधना और संतान के सुखी जीवन की कामना को समर्पित Chhath Puja का यह महापर्व हर साल कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि को आता है। Chhath Puja कैसे शुरू हुई, इसे लेकर कई ऐतिहासिक मान्यताएं भी हमारे सामने हैं। पुराणों में chhath parv के पीछे की कहानी राजा प्रियंवद को लेकर है, लेकिन इसके अलावा एक और कथा भी पुराणों में मिलती है। वाल्मीकि रामायण के अनुसार Bihar के मुंगेर में जहां सीता माता का चरण चिन्ह है, वहीं रहकर उन्होंने छह दिनों तक Chhath Puja किया था।
प्रभु श्री राम जब चौदह वर्ष की वनवास के बाद अयोध्या लौटे तो रावण वध के पाप से मुक्त होने के लिए ऋषि मुनियों के आदेश पर राम यज्ञ सूर्य करने का फैसला लिया। इस यज्ञ के लिए मुग्दल ऋषियों को आमंत्रित किया गया, लेकिन मुग्दल ऋषियों ने भगवान राम और माता सीता को अपने ही आश्रम में आने का आदेश दिया। ऋषियों के आदेश पर दोनों आश्रम पहुंचे और उन्होंने Chhath की पूजा के बारे में ऋषियों को बताया। मुदगल ऋषि ने माता सीता को गंगा जल छिड़क कर पवित्र किया और कार्तिक मास के शुक्ल पक्षी षष्ठी तिथि को सूर्यदेव की उपासना करने का आदेश दिया। कहा जाता है कि यहीं रहकर माता सीता ने छह दिनों तक भगवान सूर्यदेव की उपासना की थी। साथ ही ऐसी भी मान्यता है कि सीता माता ने जिस स्थान पर Chhath पूजा संपन्न किया, वहां आज उनके पद चिन्ह मौजूद हैं, लेकिन काफी साल पहले ही दियारा क्षेत्र के लोगों ने इस स्थान पर सीता चरण मंदिर का निर्माण करा दिया। यह मंदिर हर साल गंगा की वाल में डूबता है और महीनों तक सीता के पद चिन्हों वाला पत्थर यहाँ गंगा के पानी में डूबा रहता है। बावजूद इसके उनके पद चिन्ह आज तक धूमिल नहीं पड़े। श्रद्धालुओं में इस मंदिर के प्रति गहरी आस्था है और दूसरे राज्यों से भी Chhath पूजा के समय लोग यहाँ मत्था टेकने आते हैं और श्रद्धालुओं की सभी मनोकामनाएं भी पूरी होती हैं। एक मान्यता यह भी है कि Chhath के इस महापर्व की शुरुआत महाभारत काल में हुई। सबसे पहले इसकी शुरुआत सूर्य के पुत्र कर्ण ने सूर्य की पूजा के साथ की थी। वो घंटों तक पानी में खड़े होकर सूर्य को अर्घ्य देते और सूर्यदेव की कृपा से ही वह महान योद्धा भी बने। Chhath पर्व के बारे में एक कथा और भी काफी प्रचलित है। इस कथा के मुताबिक जब पांडव अपना राजपाट जुए में हार गए, तब द्रौपदी ने Chhath पर्व रखा था। इस व्रत से उनकी मनोकामना पूरी हुई और पांडवों को अपना राजपाट वापस मिला। लोक कथाओं के अनुसार सूर्यदेव और chhathi maiya का संबंध भाई बहन का है, इसलिए इस महापर्व के इस पावन अवसर पर सूर्य की आराधना को फलदायी भी माना जाता है। ग्रंथों की माने तो महाभारत काल में जब अभिमन्यु की पत्नी उत्तरा के गर्भ में पल रहे बच्चे का वध हुआ, तब भगवान श्री कृष्ण ने उत्तरा को Chhath व्रत रखने की सलाह भी दी थी। तो ये थी कहानी छठी मैया और इस महापर्व से जुड़ी कुछ मान्यताओं की। अपने अगले वीडियो में एक नई कहानी के साथ हम फिर हाजिर होंगे। आपसे अनुरोध है कि आप हमारे इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। मेरे ऐसे ही वीडियोस के साथ अपडेट रहने के लिए आपको आपके स्क्रीन पर दिख रहे बेल आइकन को दबाना ना भूलें। इस वीडियो से संबंधित अगर आपके पास कोई सुझाव हो तो आप उसे नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। अपने अगले वीडियो में एक नई कहानी के साथ हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।